मैं ना कॉंग्रस के खिलाफ हूँ, ना पंडित नहरू के खिलाफ हूँ, हमारे देश की राजनीती, हमारे देश को जोड़ने की राजनीती होनी चाहिए, ना कि ग्रह युद्ध पैदा करने की राजनीती आज जो लोग केवल धर्म के और जाती के नाम पे वोट ले रहे हैं उनसे हम ये प्रशन तो पूछें कि रोजगार, शिक्षा, चिकित्सा हमको राजनीती नहीं करनी है जो लोगों को दबाए हमको राजनीती करनी है जो लोगों को उठाए ताकत वो नहीं होती जो लोगों को दबाने के लिए इस्तमाल की जाती है ताकत वो होती है जो लोगों को उठाने के लिए इस्तमाल होती है किसान इस समय कितने बड़े संकट में है कोई टीवी चैनल दिखाने को तयार नहीं कोई अखबार लिखने को तयार नहीं केवल क्या लिख रहे हिंदू-मुस्लिम, हिंदू-मुस्लिम, जाती-पाती, जाती-पाती, तोते के तरह, भाई को माटो, भाई को काटो, ये राजनीती हम होने नहीं देंगे, जो काम अंग्रेजों का हो रहा था, हमको नीचे बिठाने का जानवर के तरह, कब तक ये काम च कहता है नेता वो होना चाहिए जो गरीब जनता को अपने कंधे पे श्रवन कुमार के तरह उठाके चले ना कि अपने जूते पर बिठाए अपनी आवाज उठाओ है अगर वरू गांधी के खिलाफ आवाज उठाना है आपका स्वागत है उठाओ लेकिन आवाज को अपने मेरे भाई शांत मत होने दो अगर मौन हो जाओगे तो ये भारत का लोक तंत्र मौन हो जाएगा अगर चुप हो जाओगे अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24